ओम शांति। आज हम आपको बताएंगे कि परमात्मा का इस धरती पर आना माने परमात्मा का अवतरण कब और कैसे होता है। हमारे भारतवर्ष में अनेक धर्म हैं, जिसमें प्रमुख धर्म है आदि सनातन देवी देवता धर्म। उसके अलावा बौद्ध धर्म, क्राइस्ट धर्म, सिख धर्म, ये हमारे चार मेन धर्म हैं। तो जो भी धर्म हैं वो धर्म पिताओं के द्वारा स्थापना होती है, लेकिन सबसे मेन और सबसे प्रमुख धर्म जिसकी सबसे पहले स्थापना होती है वो है आदि सनातन देवी देवता धर्म। आदि माने पहले। इस धर्म की स्थापना स्वयं परमात्मा के द्वारा होती है। तो परमात्मा कब इस धर्म को स्थापन करने इस सृष्टि पर आए, ये हम आपको बताने बताना चाहते हैं कि 1937 में सिंध प्रांत में एक महा आध्यात्मिक दिव्य महापुरुष थे जिनका नाम था दादा लेखराज। वो डायमंड के प्रख्यात व्यापारी थे, प्रतिष्ठित थे, प्रख्यात भी थे और आध्यात्मिक भी थे। उनको हीरे की बहुत अच्छी पहचान थी। उनकी डीलिंग अपने धंधे में या तो 1937 में अंग्रेज़ों का राज्य था, तो उस समय अंग्रेज़ों से होती थी या फिर राजा महाराजाओं से होती थी, क्योंकि वो अपनी फील्ड में बहुत पारखी थे। इतने ऊंच और धनाढ्य होने के साथ साथ दादा लेखराज जी बहुत आध्यात्मिक थे और सत्य से जुड़े हुए थे। एक मन बुद्धि धंधे में लगी होती थी तो दूसरा ध्यान उनका सत्य की खोज में लगा होता था। हमेशा वो उपराम होकर सत्य को जानना चाहते थे कि ईश्वर कौन है, क्या ये सृष्टि कैसे चलती है। उनके मन में ऐसे प्रश्न उठते थे।
और वो अपने पूजा पाठ भी बड़ी विधि पूर्वक करते थे। सुबह से शाम तक उनकी दिनचर्या बहुत एक्यूरेट और परफेक्ट होती थी, उसमें कोई भी फेरबदल वो नहीं करते थे। उनके मन में एक इच्छा हमेशा रहती थी, ईश्वर कौन है, कहाँ है और वो कैसे कार्य करता है। तो उसके लिए उन्होंने गुरु किया कि गुरु ही मेरे प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं। उन्होंने गुरु से अनेक तरह के सवाल जवाब किए। उनके सवालों का गुरु भी कुछ सवालों का जवाब दे पाए और कुछ प्रश्न प्रश्न ही रह गए। तो उन्होंने कहा कि और भी कोई बड़ा गुरु हो जो मेरे इन प्रश्नों का उत्तर दे सके। तो उन्होंने और दूसरा गुरु किया। उनसे भी इसी तरह के सवाल जो उनके मन में चलते थे वो उन्होंने किए। अब वहां से भी उनको संतुष्टि नहीं हुई। फिर उनके कुछ प्रश्न आंसर हुए और कुछ प्रश्न प्रश्न ही रह गए। फिर उन्होंने और गुरु किए। इस तरह से उन्होंने करते करते अपने जीवन में बारह गुरु किए। लगाइए उनकी कितनी तीव्र इच्छा थी सत्य को जानने की, परमात्मा की खोज करने की, कि उन्होंने एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा और करते करते बारह गुरु किए। एक दिन उन्होंने अपने घर में सत्संग रखा और सभी बारह गुरुओं को निमंत्रण पर बुलाया और जो भी दूर दूर के उनके रिश्तेदार थे, साथी संबंधी थे, सबको निमंत्रण देकर सत्संग किया। सत्संग वहाँ चल रहा था। दादा लेखराज जी सत्संग बैठकर सुन रहे थे और उनके गुरु सत्संग में महावाक्य उच्चारण कर रहे थे। अचानक ही सत्संग के बीच में दादा लेखराज जी को कुछ अजीब सी महसूसता हुई बैठे बैठे। तो इस बीच वो उठ खड़े हुए और अपने घर अंदर चले गए। ये दृश्य उनकी बड़े बेटे की बहू देख रही थी। वो भी बहुत आध्यात्मिक थी और दादा लेखराज के जी के आदर्शों पर चलती थी। तो उन्होंने सोचा कि पिताजी को क्या हुआ, वो तो ऐसे सत्संग में उठकर जाते नहीं हैं, आखिर क्या बात है।
तो वो उठकर अंदर गई कि मैं चलकर देखती हूँ, कोई प्रॉब्लम, कोई तबीयत तो ठीक है। ऐसा सोचकर वो भी उनके पीछे पीछे अंदर गई। अब दादा लेखराज अपने कमरे में थे तो उन्होंने बाहर इंतज़ार करने लगे कि वो आएंगे तो मैं पूछूंगी क्या कारण है कि आप सत्संग के बीच में से, गुरुओं के बीच में से उठकर आप आ गए, आपकी तबीयत ठीक है? इस आशा से वो बाहर खड़ी थी और दादा लेखराज जी का इंतज़ार कर रही थी, परंतु काफ़ी समय हो गया, दादा लेखराज जी अपने कमरे से बाहर नहीं आए। तो उन्होंने दरवाज़ा खुद खोला और एक अलौकिक दिव्य दृश्य उनको दिखाई दिया। वो दृश्य ऐसा था, पूरा दादा लेखराज जी का पूरा कमरा लाल और पीली लाइट से भरा हुआ था। दादा लेखराज जी आसन मुद्रा में जमीन पर विराजमान थे, बैठे हुए थे तपस्वी रूप में, और उनके आंखों से बहुत तेज प्रकाश निकल रहा था और साथ-साथ उनके मुख से कुछ संस्कृत के वाक्य श्लोक या वाक्य उच्चारण हो रहे थे, जो कुछ इस प्रकार थे। शिवोहम शिवोहम ज्योति स्वरूपम, शिवोहम शिवोहम ज्ञान स्वरूपम, शिवोहम शिवोहम शांति स्वरूपम। इस तरह के संस्कृत में महावाक्य दादा लेखराज जी के मुख से उच्चारण हो रहे थे, जिनका मतलब कुछ ऐसे था कि मैं शिव, परमात्मा शिव इस धरा पर आ चुका हूँ, मैं ही ज्योति स्वरूप हूँ, मैं ही शांत स्वरूप हूँ, मैं शिव ही शक्ति स्वरूप हूँ। ये दृश्य देखकर वो हैरान रह गईं। थोड़े समय के बाद जब ये दृश्य चला गया तो दादा लेखराज अपनी अपनी नॉर्मल अवस्था में आए, तो वो भी सोच में पड़ गए कि ये मेरे साथ क्या हुआ, वो समझ नहीं पा रहे थे। तो उन्होंने अप, इस घटना के बारे में अपने गुरुओं से पूछा, तो गुरुओं ने भी इसका आंसर नहीं दे पाए। तो उन्होंने कहा, इसका उत्तर तो हम भी नहीं आपको दे सकते, स्वयं भगवान ही इसका उत्तर दे सकता है।
तो इस घटना से उनकी बुद्धि इसमें घूम गई कि ये क्या और कैसे हुआ। अब उसके दो दिन के बाद दादा लेखराज जी को विनाश का साक्षात्कार हुआ कि इस धरती पर विनाश कैसे होगा। जो दृश्य उन्होंने साक्षात्कार में देखे वो इतने भयानक थे, दिल को दहलाने वाले थे, दिमाग को हिलाने वाले थे कि उनके मुंह से निकला, बस अब मैं इससे ज़्यादा नहीं देख सकता। और उनकी आंखों से अश्रु निकलने लगे और वो काफ़ी समय तक वो आंसू उनके आंखों से बंद नहीं हुए। तो ये भयानक दृश्य साक्षात्कार के रूप में दादा लेखराज जी ने देखा। उसके बाद फिर एक और दृश्य उनको साक्षात्कार हुआ, वो सतयुगी स्वर्णिम दुनिया का साक्षात्कार, जिसके द्वारा उन्होंने उसमें देखा कि दैवी दुनिया स्वर्ग कैसा होगा। वो इस धरती पर ही होगा, लेकिन वहाँ कैसे लोग होंगे, देवी देवता होंगे और दुनिया परफेक्ट सुख शांति की दुनिया होगी, संपूर्ण संपन्नता होगी। उस दृश्य को देखकर उनको बहुत अच्छा लगा और उनका मन शांत और खुशी से झूम उठा। ये सब होने के कारण अब उनके प्रश्न मन में, बहुत प्रश्न मन में चल गए और इन प्रश्नों का उत्तर कोई भी नहीं दे पा रहा था। तो वह अपने से ही मंथन करने लगे, सोच विचार में डूब गए और उनकी बुद्धि इस दुनियावी बातों से उपराम हो गई और वो अपने ही स्वचिंतन में, इन इन घटनाओं के चिंतन में व्यस्त अपने आप को व्यस्त कर लिया। उनके प्रश्न किसी ने आंसर नहीं दे पाए तो वो खुद ही खुद से प्रश्न करते और सोचते कि मेरे साथ ये क्या हुआ। अब इसमें जो शक्ति की प्रवेशता हुई थी दादा लेखराज के शरीर में, वो प्रथम दिन था जब परमात्मा शिव शिव को कहते हैं ना सत्यम शिवम सुंदरम, शिव ही कल्याणकारी है। उस दिन परमात्मा ने इस धरा में अवतरण हुआ और दादा लेखराज के शरीर में, तन में उन्होंने प्रवेश किया। वो महाशक्ति, महाज्योत, वो पहला दिन था जब परमात्मा इस धरा पर दादा लेखराज के तन में अवतरित हुए। तो कलयुग के अंत समय में परमात्मा का इस सृष्टि पर आगमन होता है, लेकिन परमात्मा एक ज्योति स्वरूप है, एक महाशक्ति है, पॉइंट ऑफ लाइट एक ज्योति है। तो वो ज्योति दादा लेखराज के तन में प्रवेश करके और उनके माध्यम से इस धरा पर अवतरित हुई और उन्होंने आदि सनातन देवी देवता धर्म का स्थापना का कार्य 1937 से सिंध प्रांत से शुरू हुआ। यही है ये संस्था प्रजापिता brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय। तो परमात्मा का कार्य कैसे शुरू हुआ वो हमने आपके सामने बताया। ओम शांति।